दीखिए कितने बहतरीन कोफते बने हैं, एक भी ना चिटका है, ना फटा है, ना तूटा है, मेरे इस तरीके से घर में कोफते बनाएं, रोटी, पूरी, पराथा, चावल, किसी भी चीज के साथ खाएं, और मजेदार कोफतों का लुथ उठाएं आप मेरे इस वीडियो को पूरा देखे, मैं इस वीडियो में आपको कोफता बनाने के ऐसी ट्रिक बताऊंगी, जिससे ना आपके कोफते टूटेंगे, ना फटेंगे, ना चिटकेंगे, और बहुत इशांदार बनके रैडी हो जाएंगे, तो देखते हैं, इस फ्राइब को 45-600, एपकी 5-500 . पेस्स मॉठीं पनगे तो यह उच्छ कहाले में कोफते बनाने के लिए बिल्कुलए समूथ के जाएंगे मैं एशेये घुंण को किमे की में राम दाल घ्रिक राइड वाइड द्लिय । ना दाल दिय मैं झगार औंटेंगे लेकर और इनका छिलकागर में आसानी से हटा सकते हैं और ये मैंने 11-12 काजू लिये हैं काजू एड़ करने से कोफते बहुती सॉफ्ट बनते हैं इनकी बाइंडिंग बहुत अच्छी होती हैं मैं इन दोनों का एक फाइन पाउडर बना लूँगी कोफते में एड़ करने के इसे लिए 2 त्टीश्पून राची स्पूव जनमक बमम है 178 चीलि फनस्टि ऑफ टीष्पून 乱 आफ टीश्पून अल्दी पाउडर है 20 जने इसे बिल्कुल बारीग कर लिया और ये हरा धनिया है इसे बिल्कूल बारीक कर्लिया ये तीन मीडिययम साइश की प्याज है बिल्कुल बारीक कटकी हुई, ये देखिए मैंने कीमे को अद्रग लसन और प्यास के साथ बिल्कुल स्मूथ पीस लिया है, ये मैंने रोश्टेड चना और काजु का बिल्कुल फाइन पाउडर बना के रख लिया है, आप इसे बनाना इस्टार्ट करते हैं, सबसे पहले मै मैंने एक बर्तन लिया है, उसमें मैं ये कीमा एड़ करूंगी, उसके बाद मैं इसमें ये रोश्टेड चना और काजु का पाउडर भी एड़ कर दूंगी, जिसे मैंने बनाया था, फिर डाल दूंगी मैं ये बारीक कटा प्यास, और साथ में ये सारे मसाले, अहरा धनिय और मिर्ची भी, और अब इन सब को बहुत अच्छे से मिक्स कर लोगी, मैं यहाँ पे थोड़ा सा मक्षन भी डाल दूंगी, आप इसकी जगह, देशी घी या कोई भी कुकिंग ओयल भी आड़ कर सकते हैं, इससे भी कोफते की बाइंडिंग बहुत अच्छी होती है, जाय जायका बहुत अच्छा आता है, इसकी मिक्सिंग की टाइम, मैं यहाँ पे आपको एक टिप्स देना चाहूंगी, अगर आप बिगनर हैं, कोफता पहली बार बना रहे हैं, यह आप से कोफते बनाते टाइम फट जाते हैं, चिटक जाते हैं, तो आप अगर अंडा खाते है तो आप यहाँ पे एक दो अंडे फोड के डाल दें, अंडो से भी इसकी बाइंडिंग बहुत अच्छी होती है, लेकिन अगर आप मेरे इस तरीके से बनाएंगे, तो इन्शालला आपके कोफते बहुत अच्छे बनेंगे, जायका भी बहुत अच्छा है, ना फटेंगे, ना चिटकेंगे, यह देखिए, अब यह बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है, यहाँ पे मैंने लिया है, थोड़ा सा पानी एक कटोरी में, और पानी में अपने हाथ में ऐसे लगाती जाओंगे, और इसका एक थोड़ा सा पोर्शन लेकि जितने बड़े हमें कोफते बन कोफते की सारी बॉल्क्स बनाली है, आप इनका साइज अपने हिसाब से रख सकते हैं, कि देखिए, बिल्कुल चिकनी बॉल्क्स बनी है, इन्शालला यह फटेंगी नहीं, तो अब इने फ्राय कर लेते हैं, मैंने पैन में ऑईल अट करके इसे गैस पर रख दिया है, गरम होने के लिए, गरम हो गया है, अब मैं इसमें कोफते आइड कर दूँगी, एक एक करके, देखिए कोफते कितने अच्छे से फ्राय हो रहे हैं, मैंने इनको डालते टाइम फ्लेम को स्लो पर रखा था, अब इसे फ्राय हो रहे हैं, और एक तरब से हलका सा फ्राय हो जाने पर मैं सारे कोफतों को ऐसे पलट दूँगी, मैंने सभी कोफतों की साइड चेंज कर दी है, यह देखिए कितने बढ़िया फ्राय हो रहे हैं, इन्हें ऐसी थोड़ा सा इस्टिर करते रहना है, दोनों मैंने से अलट इलट कर बहुत अच्छी से फ्राय हो गए हमारे कोफते, अब मैंने निकालूंगी, मैंने सेम प्रोसेस सारे कोफतों को फ्राय करके निकाल लिया है, देखिए कितने बहतरी इन फ्राय हो हैं, आयल भी बिल्कुल साफ है, एक भी कोफता मेला चिटका और टू कटकी हुई वर य तीजपून नमक हैं फ तीया दिया प्यादा आयुटकों श Yoo रिद ना hesitate करें श काई नबाने के लिया है इसमें 3 तेज़ पत्ते हैं 1-2 तीसपून जीरा है हाफ तीसपून काली मिर्च है डाल चीनी की स्टिक है और एक बड़ी लाइची है क्रश्ट के हुई कोफती की ग्रेवी बनाने के लिए मैंने पतीले में इस चम्मच से नापके एक चमच आपकर दिया है गरम हो गया है ओयल अब मैं इसमें सबसे पहले ओनियन एड़ कर दूगी और इने फ्राइ कर लोंगी ओनियन को ऐसे इस्टिर करते हुए इससे बिल्कुल ब्राउन फ्राइ कर लेना है प्यास अच्छे से फ्राइ हो गा है अब मैं इने निकाल लूँगे देखिए मैंने ओनियन निकाल लिये हैं अब मैं इन्हें ठंडा होने के लिए रख दूँगी जब यह ठंडे हो जाएंगी तो मैं इन्हें दही के साथ मिलाकर इनका फाइन पेस बना लोगी क्यूंकि आज मैंने थीक वाली दही ली है जो इसके साथ पीसने से वह अच्छे से जाएगी अब मैं इस ओयल में साबुत गरा मसाला एट कर दूँगी पीस पच्छी सेकेंड ऐसे स्पून चलाते वे से सौटे कर लोगी जिससे इसका अच्छा सा फ्लेवर हमारे वाइल में रिलीज हो जाए गरा मसाला अच्छे से क्रेकल हो गया है अब मैं इसके बाद यह जिंजर गाली पेस्ट आट कर दूँगी और इसे हाई फ्लेम पे ऐसे थोड़ा सा भून लूगी जिंजर गाली की पेस्ट को मैंने ओयल में एक मिनट अच्छे से भून लिया है अब उसके बात में यह सूखे मसाले की यहां पर आइट कर दूगी और इन मसालों को अच्छ लग रही है ना बिल्कुल होटलों की तरह सुर्ख सुर्ख सी अब आपको होटल जाने की जरूरत नहीं है आप इसे घर में बहुत अच्छे से बना सकते हैं देखिए हमारा मसाला भून गया है अब मैं यहां पर ओनियन और दही का पेस्ट भी एड़ कर दूँगी जिसे मै अब इसके बाद में यहां पर डाल दूँगी तकरीबन 200 ml पानी मैंने इसमें 200 ml पानी आयट किया है आप इसे अपने हिसाब से पानी को कम जादा कर सकते हैं अब मैं ले लूँगी इसमें अच्छा सो बॉयल देखिए कितने अच्छा सो बॉयल आ गया है इसमें अब मैं य 3 मिनट के लिए पका लूँगी एसलो फ्लेम पर जिसमें हमारे कोफते और हमारी ग्रेवी आपस में बहुत अच्छे से मिक्सप हो जाए यहां पर हारा धनिया की गानिशिंग कर दूँगे कोफते का सालन अब रेडी है आप फ्लेम को ओफ करूँगी और इसे कर लोगी डिश आउट देखिए कितने बहतरीन कोफते बने हैं एक भी ना चिटका है ना फटा है ना तूटा है आप मेरे इस तरीके से इसे एक बार पसम टेस्ट आता है इसका अगर आपको मेरे कोफते का सालन बनाने की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक कमेंड शियर और सब्सक्राइब टू माई चैनल तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ अल्ला हाफिज